मेरे लास्ट शॉर्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि HD100546 इस यूनिवर्स का सबसे बड़ा प्लानेट है और साथ ही मैंने आपको एक और चीज़ बताई थी कि ये प्लानेट रिवॉल्फ करता है एक B-type स्टार के अराउंड और आज हम देखने वाले हैं कि इन स्टार्स को कैसे क्लासिफाई किया जाता है दरसल स्टार्स को उनके साइज, टेंपरेचर, लुमिना सिटी के पीस पर कैटिग्राइज किया जाता है और जो classification stars के temperature पर based होता है उसे हम कहता है Morgan Keenan classification और इस classification technique में सहारा लिया जाता है letters का जैसे की O, B, A, F, G, K और M इस range में O type सबसे गरम और M type सबसे थंडे stars में गीने जाते हैं इसे और further classify करने के लिए इन letters के साथ-साथ digits का भी सहारा लिया जाता है जो की range करते हैं 0 से 9 तक जिसमें 0 अपने class का सबसे hottest star होता है और 9 अपने class का सबसे coolest star consider किया जाता है अगर इस हिसाब से देखे तो O, 0 उसकी class का यानि की O class का सबसे hottest star और O, 9 इस class का सबसे coolest star होगा अगर बात करें B type स्टार की तो इनका temperature 28,000 से लेकर 10,000 Kelvin के पीछ में होता है B type और O type star बहुत ही rare होते है और इनका color blue या फिर whitish होता है blue stars सबसे गरम होते है उसके बाद आता है नमबर yellow stars का white और blue stars के बाद सबसे गरम yellow stars होते है और सबसे last में आते है red stars जिनने सबसे थंडे stars में consider किया जाता है वैसे एक मिनिट, red color की तो एक और चीज होती है जो कि है हमारा subscribe बटन तो subscribe बटन को जल्दी से दबा कर उसे gray कर दीजिए और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like ज़रूर करें चलिए बात करता है हमारे sun की sun basically एक G type star है जिनका color yellow और उनका temperature 5000 से लेकर 6000 Kelvin के बीच में range करता है अब ये तो बात थी stars की अगर हम बात करें planets की तो इससे related में amazing वीडियो अपने चैनल पर बना रखिए अगर तुम वो वीडियो देखना चाहते हो तो left side वाली वीडियो पर click करो और मैं तुमसे मिलता हूँ next वीडियो में तब तक के लिए goodbye